Hello friends, welcome back again. So last video के अंदर हमने अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य पढ़ लिया था। हम अप्रैल 2023 की chronology को पढ़ रहे हैं, जिसके के अंदर आज हम थर्ड वीडियो कवर करेंगे। इसके अंदर का आज जो टॉपिक है वो है राष्ट्रीय परिदृश्य की खबरें, यानी कि नेशनल न्यूज़ ऑफ इम्पोर्टेंस। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या खास खबरें हैं। सबसे पहले देखिए, टाइम मैगजीन जो है उसने अपने महानतम स्थानों की सूची डिक्लेयर की है और उसमें अगर आप देखेंगे तो वैंकूवर कनाडा के अंदर जो है, सिल्ट जर्मनी का, अकाबा जो शहर है जॉर्डन का, ऐसे शहरों को शामिल किया गया है और इसमें भारत के भी दो स्थान सेलेक्ट हुए हैं। तो वो कौन से स्थान हैं और उनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं वो आपको पता होनी चाहिए। तो देखिए, मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में भी बताया था ये तो कि लद्दाख और मयूरभंज जो कि उड़ीसा का है, मयूरभंज उड़ीसा में और लद्दाख, इन दोनों को जो है टाइम मैगजीन ने अपनी महानतम स्थानों की सूची में शामिल किया है। तो देखते हैं सबसे पहले तो लद्दाख के अंदर क्या-क्या खास चीज़ें हैं जो इन्होंने नोट डाउन की है। तो देखिए, लद्दाख के अंदर अपने जो एल्पाइन लैंडस्केप्स हैं, एल्पाइन वेजिटेशन के बारे में आपने पढ़ा होगा, जिसके के अंदर जो ट्रीज़ जो होती हैं वो हाई कैनोपी की होती हैं। तो एल्पाइन जो लैंडस्केप्स हैं जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं और तिब्बती जो बौद्ध संस्कृति है वहाँ की वो काफ़ी जो है वहाँ पर एक आकर्षण का स्थल है, तो उसको वहाँ पर इन्होंने नोट किया है लद्दाख में। उसके अलावा लद्दाख की जो राजधानी है लेह, वहाँ पर जो एक गांव है जिसका नाम है हनले गांव, वहाँ पर जो है देश का पहला डार्क स्काई रिजर्व स्थापित किया गया था 2023 में। तो इसके लिए भी जो है इसको इम्पोर्टेंट स्थान नोट डाउन किया गया है। फिर यहाँ पर एक चांगथांग वन्य जीव अभ्यारण्य है, चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो आपसे ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इस ये भी यहाँ पर जो है प्लेस ऑफ इम्पोर्टेंस है लद्दाख के अंदर। फिर अगर हम बात करें उड़ीसा की, जो उड़ीसा के अंदर जो मयूरभंज इलाका है जिसको कि महानतम स्थानों की सूची में लिया गया है, वहाँ पर जो है ब्लैक टाइगर्स काफ़ी देखने को मिलते हैं और एकमात्र स्थान है जहाँ पर कि ब्लैक टाइगर्स पूरे पृथ्वी पर जो है वो देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको पता है उड़ीसा के अंदर सिमलीपाल नेशनल पार्क है, जो भी जो एग्जाम्स में पूछा भी जाता है सिमलीपाल नेशनल पार्क कहाँ है, तो ये भी यहाँ पर स्थित है। उसके अलावा एशियाई हाथी और बंगाल के बाघों सहित 40 से अधिक स्तनधारी यानी मैमल्स जो है यहाँ पर पाए जाते हैं। और देखिए कि उड़ीसा का जो छाऊ डांस है, मयूरभंज के अंदर छाऊ एक डांस फॉर्म है जो कि यूनेस्को की इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज साइट के अंदर भी शामिल है, तो ये डांस भी वहाँ का फेमस है। और तो यहाँ पर जो मैंने आपको बताया कि काफ़ी सारे जो जगह हैं उनको इंक्लूड किया गया है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। आप तो आ, सिर्फ आ, एक तो लद्दाख के बारे में और मयूरभंज में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको ध्यान रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल कुछ खास नहीं है, एक रिपोर्ट है जो कि हमारा स्टैटिस्टिक्स और प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन जो डिपार्टमेंट है, मोस्पी जो डिपार्टमेंट है हमारा, मोस्पी के बारे में आपने सुना होगा, Ministry of statistics and programme implementation, उसने एक रिपोर्ट निकाली है जिसके के अंदर महिला और पुरुषों को लेकर के रिपोर्ट है, भाई कितना लिंगानुपात है, कितनी जो है एजुकेशन है दोनों की, वर्क फोर्स के अंदर दोनों का क्या-क्या जो है योगदान है, कितना प्रतिशत का योगदान है। तो आपको पता ही है महिलाओं का योगदान भी वर्क फोर्स में भी कम है, इनकी जो, जो सेक्स रेशो है उसके अंदर भी महिलाएँ पीछे हैं। तो अगर बात करें सेक्स रेशो की तो यहाँ पर आप देखेंगे कि 2011 में 943 हुआ करती थी और अभी बढ़कर 952 हुई है, यानी प्रत्येक 1000 पुरुषों में महिलाओं की संख्या कितनी है, 952 है, जो कि अभी काफ़ी कम है। श्रम में भागीदारी देखेंगे तो वो और भी ज़्यादा कम है, पीछे हैं महिलाएं पुरुषों से काफ़ी ज़्यादा। और पुरुषों के लिए यह दर 77% है तो महिलाओं के लिए 32.8% है। जनसंख्या वृद्धि की बात करें तो जनसंख्या वृद्धि हमारे पूरे देश की देखें तो जनसंख्या वृद्धि में कमी आई है। 2.2 परसेंट नाइनटीन सेवेंटी वन में इंक्रीमेंट हुआ था, 2021 की अगर बात करें तो 1.1 परसेंट का इंक्रीमेंट ही हुआ है, यानी कि कम हुई है। अगर महिला जनसंख्या हिस्सेदारी की बात करें तो वो भी जो है उसमें कोई मामूली सुधार ही है। उसके अलावा कहता है कि 2036 तक जो है हमारे देश में जो 15 वर्ष तक के जो बच्चे हैं, जो जनसंख्या है उसमें गिरावट आएगी और जो वृद्ध पॉपुलेशन है वो इंक्रीज़ होगी, यानी कि हमारी आबादी भी जो है वो वृद्ध आबादी की तरफ बढ़ेगी। विवाह की औसत आयु है तो इसमें भी देखिए बढ़ोतरी हुई है, ये तो सबको ही पता है। और जब विवाह की आयु में बढ़ोतरी हुई है तो फर्टिलिटी रेट जो है, जो प्रजनन दर है वो भी जो है वो घटी है। तो अब कितनी घटी है, क्या घटी है उसको छोड़िए, लेकिन हाँ इतना थोड़ा सा कुछ कॉमन सेंस वाली चीज़ें हैं जो हम इसमें निकाल सकते हैं। जीवन प्रत्याशा की लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करें तो पुरुषों की जीवन प्रत्याशा 68.4 है, जबकि महिलाओं की ज़्यादा है, 71 है। ठीक है, तो ये हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये है आई क्यू ए आर की रिपोर्ट, यानी कि एक रिपोर्ट है जो कि एयर क्वालिटी को बताती है। एयर क्वालिटी की ये रिपोर्ट स्विट्ज़रलैंड का जो एक आई क्यू ए I R है उस संस्था के द्वारा निकाली गई है, जो कि वायु गुणवत्ता प्रौद्योगिकी कंपनी है। उसने ये रिपोर्ट प्रकाशित की और रिपोर्ट में जो है बात तो की गई है कि भाई काफ़ी सारे देशों की, लेकिन हमें भारत से मतलब है। तो भारत जो है आठवां सबसे प्रदूषित देश है। कौन से नंबर का है? आठवां। तो ये रिपोर्ट में रैंकिंग हमको पता होनी चाहिए कि आठवां सबसे प्रदूषित देश जो है वो भारत है। इससे पहले हम पाँचवें स्थान पे थे, अभी हम आठवें पर आए हैं। और अगर बात करें दुनिया के जो 50 ऐसे प्रदूषित शहर हैं तो उसमें 39 शहर भारत के हैं। तो ये काफ़ी खतरनाक बात है कि 39 शहर अकेले भारत के हैं। और सबसे प्रदूषित शहर की अगर बात करें तो वो जो है दिल्ली को माना गया है। सबसे अगर महानगरीय जो शहर होते हैं, मेट्रोपॉलिटन जो सिटीज़ होती हैं, उसमें सबसे ज़्यादा प्रदूषित हमारा जो दिल्ली है उसको इंक्लूड किया गया है। ये फोर्थ पोजीशन पर है, चौथे स्थान पर है। यहाँ प्रदूषण का स्तर काफ़ी ज़्यादा है, पी एम टू पॉइंट फाइव का स्तर ज़्यादा है, 20 गुना सुरक्षा सीमा से 20 गुना ज़्यादा अधिक है। राजस्थान का जो भिवाड़ी है अलवर के अंदर, तो वो सबसे ज़्यादा प्रदूषित जो शहर है उसके अंदर इंक्लूड किया गया है। दूसरा सबसे प्रदूषित शहर है मध्य और दक्षिण एशिया के अंदर, तो ये भी आपको नाम ध्यान रखने हैं।
तो दिल्ली, बिहार का दरभंगा, असोपुर, इनका भी नाम इसके अंदर आता है। तो ये सारे जो हैं थर्टी नाइन ऐसी सिटीज़ हैं हमारे जो इंक्लूड किए गए हैं सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटीज़ में। फिर एक संयुक्त राष्ट्र की विश्व जल विकास रिपोर्ट है, इसमें कुछ भी ऐसी कोई खास एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बात नहीं है, तो आप इसको कट कर सकते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलिए, त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड, ये जो तीन नॉर्थ ईस्ट के जो स्टेट्स हैं वहाँ पर अभी चुनाव संपन्न हुए हैं। तीनों में बीजेपी की गवर्नमेंट है और कंप्लीट बहुमत वाली नहीं है, मेजोरिटी वाली नहीं है। तीनों के अंदर जो है यूनाइटेड करके गठबंधन वाली जो सरकारें हैं वो बनी हैं। और तीनों के अंदर ही जो सीट्स की जो संख्या है, विधानसभा की जो सीटें हैं वो सिक्सटी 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 है, ये ध्यान रखना है। तो अब देखिए कि सबसे पहले त्रिपुरा के अंदर तो यहाँ पर भाजपा और प्लस आईपीएफटी जो गठबंधन है उन दोनों ने thirty two plus one thirty three सीटें मिलकर के जो है अपनी सत्ता में वापसी की है। और माणिक साहा जो है दूसरे कार्यकाल के लिए यहाँ पर चीफ मिनिस्टर बने हैं, तो नाम ध्यान रखिएगा, चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं त्रिपुरा के? माणिक साहा। और राज्यपाल कौन है? सत्यदेव नारायण। फिर देखिए मेघालय के बात करें तो मेघालय के अंदर जो है एक आ, सीट पर जो है निधन होने के कारण 59 सीटों पर ही इलेक्शन हुआ है और इसके अंदर भी जो है भाजपा ने दो और यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी ने 11 सीटें जीती हैं। तो मेघालय विधानसभा ने के अंदर जो है तो यहाँ पर तो जो देखिए कि ये एक एक इंडिपेंडेंट पार्टी है जिसका नाम है एनएनपी, जो मुख्यमंत्री कॉनराड संग, संगमा की पार्टी है। उन्होंने चुनाव से पहले भाजपा से गठबंधन तोड़ा, लेकिन सीटें जीतने के बाद में दोबारा गठबंधन स्थापित किया है। तो एनईपी की 26 सीटें हैं यहाँ पर, भाजपा की दो सीटें हैं और उसके अलावा जो है इन्होंने अपना गठबंधन बना करके जो है वापस से सत्ता में वापसी की है। तो कॉनराड संगमा जो है वापस से दूसरी बार सेकंड टाइम जो है यहाँ पर चीफ मिनिस्टर बने हैं। फिर बात करें लास्टली नागालैंड की, तो नागालैंड के अंदर भी 59 सीटों पर ही जो है चुनाव हुआ, एक वहाँ पर निर्विरोध ही चुन लिए गए थे। तो यहाँ पर जो है वापस से सत्तारूढ़ भाजपा और एनडीपीपी की जो है उसकी गठबंधन की जो सरकार है उन्होंने अपना दबदबा बनाए रखा है। और नेफो रियो करके वहाँ के चीफ मिनिस्टर है, नेफो रियो, नेफ्यू रियो, तो ये जो है नागालैंड के दोबारा से चीफ मिनिस्टर यहाँ पर बने हैं। तो मेन बात यह है कि एक तो सीट्स ध्यान रखिएगा, कहाँ चुनाव हुआ है, कितनी सीटें हैं और चीफ मिनिस्टर कौन है, ज़्यादा से ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उसके अलावा कोई क्वेश्चन पूछने की यहाँ संभावना कम है और उसके अलावा पूछा जाए तो फिर बाल की खाल निकाल के कोई भी क्वेश्चन निकालते रहिए, इतना तो अपन याद नहीं कर पाएंगे। तो इतनी ही याद रखनी है चीज़ों को। फिर उसके अलावा देखिए लास्टली बाई इलेक्शंस हुए हैं, बाई इलेक्शन यानी उपचुनाव। आ, कुछ सीटें जहाँ पर मान लीजिए कोई कैंडिडेट जो है वैकेंट कर देता है, रिज़ाइन करता है या कहीं दूसरी सीट्स पर उनका चुनाव होता है, तो वो जो सीटें खाली रह जाती है उसको लेकर के उपचुनाव करवाए जाते हैं। तो छः विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव हुए हैं, दो महाराष्ट्र के अंदर जहां पर बीजेपी ने जीता है, फिर उसके अलावा पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर सब में भाजपा की भाजपा ने जीती है सीट्स और झारखंड के अंदर जो है वहाँ की जो पार्टी है ए जे एस यू वहाँ ने, वहाँ उस पार्टी ने सीट हासिल की है। तो ठीक है, इतना ये, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको छोड़ सकते हैं आप इस बात को भी। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब तक की जितनी भी अगर आप मुझसे पूछेंगे कौन सी खबरें इंपॉर्टेंट है, टाइम मैगजीन वाला जो दो स्थानों वाला जो वो न्यूज़ थी, उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ यही है कि जो चुनाव आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति के लिए स्वतंत्र पैनल अब बनाया जाएगा। तो आप ये देखिए कि चुनावों को लेकर के भारत के अंदर हमारे देश में काफ़ी गहमा गहमी चलती है कि कभी तो आरोप लगते हैं कि ईवीएम मशीन्स जो है उसके अंदर जो है उसको टेम्पर किया गया है, कभी जो है जो चीफ इलेक्शन कमीशन है उनकी जो इंटीग्रिटी है उसको लेकर के सवाल उठाए जाते हैं। तो इसके इसके लिए जो है पीआईएल्स भी सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई थी और उसी पर संज्ञान लेते हुए जो सुप्रीम कोर्ट है उसने कहा, आदेश दिया है बल्कि कि अब जो है जो इलेक्शन कमीशन जो होते हैं, इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर है या निर्वाचन आयुक्त जो है, उनको नियुक्त करने के लिए एक स्वतंत्र इंडिपेंडेंट पैनल बनेगा और उस पैनल के अंदर जो है कौन-कौन सदस्य होंगे वो भी इन्होंने बताया है। तो देखिए सदस्य कौन-कौन होते हैं पहले ये देख लेंगे। प्रधानमंत्री, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष यानी अपोजिट पार्टी के जो अपोजिशन लीडर होंगे वो, और सबसे बड़ी या फिर अगर वो नहीं है, लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं है, तो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के जो नेता होंगे वो, और एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो इसके अंदर सदस्य होंगे। ये कमेटी डिसाइड करेगी कि किसको इलेक्शन कमिश्नर या चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया जाए, ठीक है। और उसके अलावा देखिए नियुक्ति का अधिकार तो देखिए लास्टली जो राष्ट्रपति के पास रहता ही है, ये रिकमेंडेशन देने वाली समिति होती है, तो इसके लिए एक पर्टिकुलर अब पैनल बनेगा। तो ये जो डिसीजन है ये दिया गया है आपके एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के द्वारा, एक ऐतिहासिक निर्णय है ये। इसकी अध्यक्षता की थी के एम जोसेफ ने, न्यायमूर्ति के एम जोसेफ ने इस पाँच सदस्यीय संविधान पीठ की अध्यक्षता की है, ये भी आप याद रखिएगा इसमें। तो अब ये पैनल है, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इस पैनल में किस किस को इंक्लूड किया गया है। तो प्रधानमंत्री, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष या सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी के नेता और चीफ जस्टिस, ये इसके अंदर इंक्लूड रहेंगे। और देखिए कि क्या क्या चीज़ें हैं इलेक्शन कमीशन को लेकर के, कि देखिए इसमें है ना चुनाव आयुक्त और इसको लेकर के जो चीज़ें हैं इसमें एक एक पेज और था पहले कि इसमें ये है ना कि जो चुनाव आयुक्त होते हैं उनको जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसकी सिफारिश पर हटाया जा सकता है, है ना। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी है कि जो उसकी विश्वसनीयता पर क्रेडिबिलिटी के ऊपर जो है क्वेश्चन मार्क लगाती है। अगर स्वतंत्र आपको चुनाव करवाने हैं तो सबसे ज़्यादा पावर्स आपको किसको देनी पड़ेगी, जो स्वतंत्र चुनाव करवा रहा है उसको, ठीक है। तो अगर आप बात करें कि टी एन सेशन जो स्वतंत्रता के बाद में एक IAS अधिकारी थे और चीफ इलेक्शन कमीशन थे। उसके अलावा कोई भी ऐसे इलेक्शन कमीशन नहीं है जिनका कि एक नाम आता हो कि ये दिग्गज एक व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने स्वतंत्र चुनाव, निष्पक्ष चुनाव कराने में बहुत ही अच्छा योगदान दिया हो। तो इसीलिए जो है इसकी इन्हीं सब बातों को लेकर के इस पैनल का गठन किया गया है। अगर बात करें संविधान की तो संविधान का आर्टिकल 324 जो है वो बात करता है कि देश के अंदर चुनाव कराने के लिए जो है चुनाव आयोग का गठन किया जाना चाहिए। और देखिए कि ये जो पीआईएल दायर दायर हुआ था उसमें कहा गया था कि अनुच्छेद 14 और जो कि राइट टू इक्वालिटी है और अनुच्छेद 324 दो, ये जो है मुख्य चुनाव आयुक्त और इनकी जो नियुक्ति का अधिकार है उसमें जो ये स्वतंत्र अधिकार नहीं है और केंद्र सरकार के द्वारा ही नियुक्तियाँ हो रही है, तो ये इन दो आर्टिकल्स का जो है वो उल्लंघन है। अब इस, इतना तो आपको डिफाइन नहीं करना है, लेकिन आप इसका ध्यान रखिएगा कि अनुच्छेद 324 के अंदर कहा गया है संविधान के कि चुनाव आयोग जो है वो एक स्वतंत्र चुनाव आयोग जो है वो बनाया जाना चाहिए। और उसके अलावा 329 तक इसकी पावर्स क्या क्या इसके कार्य होंगे, ये सब के बारे में बताया गया है। एक चीज़ और ध्यान रखिए कि कार्यकाल जो होता है वो छः साल या पैंसठ वर्ष दोनों में से जो भी पहले हो वो होता है। और इनका जो दर्जा होता है वो सुप्रीम कोर्ट के जज के समकक्ष होता है। सुप्रीम कोर्ट का जो जज होता है उसके समकक्ष इनका दर्जा होता है। इनको वेतन और भत्ते भी उनके अकॉर्डिंग ही दिए जाते हैं। मुख्य चुनाव चुनाव आयुक्त को संसद में महाअभियोग की प्रक्रिया के ज़रिए पद से हटाया जाता है और जो चुनाव आयुक्तों को मुख्य चुनाव आयुक्त की सिफारिश पर राष्ट्रपति जब चाहे तब अपने उनके पद से जो है वो हटा सकता है। यानी छः और पैंसठ वाली तो बात अलग है, जो चीफ इलेक्शन कमीशन है सिर्फ उसी को ही प्रोटेक्शन है, बाकी सब तो जो है उनके सिफारिश पर ही हटाए जा सकते हैं। पहले आपको पता है कि 1990 तक तो जो है ये एक सदस्यीय ही होता था, मतलब एक सिर्फ चीफ इलेक्शन कमीशन ही हुआ करता था, लेकिन 1993 में दोबारा से जो है इसका इसकी कंपोजिशन को चेंज करके एक तो चीफ इलेक्शन कमीशन और दो जो है आपके मुख्य चुनाव सॉरी दो चुनाव आयुक्तों को भी इसके अंदर शामिल शामिल जो है वो किया गया। तो ये अब तक की काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर थी, इसको आपको अच्छे से याद रखना है। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा संयुक्त सेना कमांडर की शक्तियाँ बढ़ाने के लिए अंतर सेवा संगठन विधेयक जो है लोकसभा में पेश किया गया है। तो देखते हैं विधेयक की क्या-क्या खास बातें हैं इसमें। तो देखिए इसमें खास बात तो कुछ ऐसा सच है नहीं, बात यह है कि भाई अंतर सेवा संगठन कमान जो होगी उसमें अनुशासन को बढ़ाने के लिए और जो रिपोर्ट करते हैं चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ को उसमें और तरीके से क्या कहें एक पावर और देने के लिए ये बिल लाया जाएगा। क्योंकि अभी आप देखिए कि जो वायुसेना है वो वायुसेना अधिनियम 1950, थल सेना है तो थल सेना अधिनियम 1950 और नौसेना अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के प्रावधानों से ये रक्षाकर्मी संचालित होते हैं। तो अब जो है इसको एकीकृत किया जाएगा ताकि एक आ, क्या कहें एक तरीके से लाइबिलिटी जो है वो और ज़्यादा बढ़ सके। तो यही इस जो है आ, क्या कहते हैं इस विधेयक को लाने का एक प्रमुख मकसद है। अब इस पे प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से तो कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता नहीं है, कुछ स्पेसिफिक चीज़ इसमें ऐसी है नहीं। और अगर आप रिवीजन करें तो आप इसको काट भी सकते हैं, कुछ ऐसा विशेष इसमें नहीं है। फिर देखिए कांग्रेस के जो पूर्व अध्यक्ष हैं राहुल गांधी, उनकी लोकसभा की सदस्यता को समाप्त किया गया है।
अब देखिए, ये तो खैर काफ़ी गर्म मुद्दा था तो आप सबको पता ही होगा कि किस प्रकार से इनकी सदस्यता को रद्द किया गया। एक मामला था जिसके अंदर इन्होंने जो मोदी नाम का जो सरनेम है उसको लेकर के कहा था कि भाई सभी चोरों के नाम क्यों लास्ट में मोदी होता है, नीरव मोदी और जो है लेकर के इन्होंने कहा। तो एक जो विधायक रहे हैं भाजपा के उन्होंने जो है एक डिफेमेशन का केस इन पर दायर किया था और उस डिफेमेशन के केस में इनको सज़ा सुनाई गई दो साल की। और अगर आप देखेंगे, अगर आपने पॉलिटी पढ़ी होगी तो पॉलिटी में एक तो आर्टिकल 102 है और दूसरा एक जनप्रतिनिधि अधिनियम है जिसको पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1951 कहते हैं। उसमें साफ लिखा हुआ है कि अगर कोई एमपी एमएलए का चुनाव लड़ता है या ऐसा कोई व्यक्ति है, उस पर दो साल से ज़्यादा का अगर वो जेल में है, मुकदमा दर्ज है उस पर, ऐसा कुछ मुकदमा नहीं कहेंगे उसको, दो साल की अगर उसको सज़ा मिलती है तो उस व्यक्ति को जो है अयोग्य ठहराया जा सकता है नेक्स्ट इलेक्शंस लड़ने के लिए। तो ये इस, इसके इसके चलते जो है लोकसभा के जो पूर्व अध्यक्ष रहे हैं, सॉरी लोकसभा कह रही हूँ, कांग्रेस के जो पूर्व अध्यक्ष रहे हैं राहुल गांधी, इनकी लोकसभा की सदस्यता को रद्द कर दिया गया। अब ये नेक्स्ट इलेक्शंस के अंदर भी चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य घोषित हो जाते हैं। तो वैसे ये कौन सी सीट से हैं? तो केरला में जो वायनाड लोकसभा है वहाँ उस सीट से जो है ये जीते हैं। तो ये एक, अब इसमें एक चीज़ और देखिए कि नेहरू गांधी परिवार की बात करें तो इंदिरा गांधी, उसके बाद सोनिया गांधी की सदस्यता भी इस प्रकार से जो है पहले रद्द की जा चुकी है। और मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी सरकार ने लोकसभा की सदस्यता में अयोग्य घोषित कर जेल भी भेज दिया था इंदिरा गांधी को। तो ये पहले भी जो है ऐसा किया जा चुका है कई नेताओं के साथ में। तो ये पॉलिटिकल मोटिव इसमें ज़्यादा नज़र आता है क्योंकि दो साल की ही सज़ा दी जाती है, एकदम एग्जैक्ट दो साल की, पाँच छः महीने की नहीं, एक महीने की नहीं, एक साल की नहीं, एग्जैक्ट दो साल की दी जाती है। इसका मतलब यही है कि इसको इस नियम के तहत जो है वो पॉलिटिकल, पॉलिटिकली सू करना था। फिर चलते हैं कुछ और खबरों की तरफ, देखते हैं। अब तो खैर जो है ये कंप्लीट होने वाला है। फिर देखिए यहाँ पर आम आदमी पार्टी के दो विधायक हैं जिनको कि कैबिनेट में नियुक्त किया गया है। आपको पता है कि वहाँ के जो एजुकेशन मिनिस्टर है मनीष सिसोदिया, उनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप हैं। तो उनकी जगह देखिए आतिशी और एक सौरभ भारद्वाज हैं, उनको कैबिनेट मंत्री के रूप में नियुक्त किया है। ये भी लेकिन इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है कि हमारे एग्जाम में पूछी जाए। अब चलते हैं वन लाइनर फैक्ट्स के ऊपर, देखते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन सी बातें हैं इंपॉर्टेंट जिनको हमको पढ़ लेना चाहिए। देखिए N T P C R E L ने भारतीय सेना के साथ निर्माण, स्वामित्व और परिचालन प्रारूप पर सेना प्रतिष्ठानों के में किन परियोजनाओं की स्थापना के लिए एक समझौते ज्ञापन पर यानी एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। तो N T P C R E L और भारतीय सेना ने जो है हरित हाइड्रोजन परियोजनाओं को, आपको पता है कि ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर के हमारी एक नीति भी जारी हुई है, कई बातें भी हो रही है, तो उसको लेकर के दोनों ने एक जो है एमओयू साइन किया है। फिर देखिए विदेश, ये तीसरा नंबर वाला पढ़ा है मैंने। फिर देखिए विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने सफदरजंग रेलवे स्टेशन नई दिल्ली से किस भारत गौरव रेलगाड़ी को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया? तो ये थी North East Discovery Beyond Guwahati. Next है, फिर देखिए एक जो है एक बाढ़ क्षति नियंत्रण परियोजना है जिसका नाम है आ, क्या नाम है? तुपारी हल्ला बाढ़ क्षति नियंत्रण परियोजना। इसकी आधारशिला जो है वो कर्नाटक के अंदर रखी गई है। तो प्रधानमंत्री ने डेढ़ सौ करोड़ के व्यय से इस योजना को रखा है और इसकी आधारशिला कहाँ पर रखी गई है? तो कर्नाटका में रखी गई है। फिर देखिए नेक्स्ट है इसमें हम्म navy welfare and wellness association के सहयोग से भारतीय नौसेना ने एक समुद्री जागरूकता तटीय मोटर कार रैली जो है उसको आयोजित किया है, जो कि कहाँ से स्टार्ट किया है इसको? कोलकाता से। और ये एंड कहाँ पर होगी? तो लखपत गुजरात जो है वहाँ पर इसको एंड किया गया है और इसका नाम जो है वो है शम नो वरुणम, ठीक है। तो ये जो है इंडियन नेवी की तरफ से है और navy welfare and wellness association के द्वारा इसको जागरूकता एक तरीके से समुद्री जागरूकता को लेकर के ये रैली निकाली गई थी। फिर देखिए डी एंड पी सलाहकार की रिपोर्ट के अनुसार जो हाल ही में डेकॉन यूनिकॉर्न के बाद डेकॉन होती है, यूनिकॉर्न के बाद में कौन सी कंपनी बनती है आगे? डेकॉन बनती है। तो ये जो इंडियन प्रीमियर लीग है आईपीएल जो है 2008 के अंदर यूनिकॉर्न बनी थी और अभी जो है ये देश की पहली यूनिकॉर्न बनी थी और उसके बाद में जो है अभी ये डेकॉन बन गई है। फिर देखिए कौन सा ऐसा आईआईटी है जिसको कि क्यूएस यूनिवर्सिटी रैंकिंग में इंजीनियरिंग के शीर्ष 50 जो संस्थान है उसके अंदर स्थान मिला है। तो आईआईटी दिल्ली जो है उसको ये क्यूएस रैंकिंग में स्थान दिया गया है। वर्ल्ड अच्छा एक चीज़ है, वारिस पंजाब दे का जो प्रमुख है अमृतपाल सिंह, ये किस आंदोलन से संबंधित है? तो अभी आपको पता ही है खालिस्तान आंदोलन में इसका नाम आ रहा है। फिर देखिए वर्ल्ड वन टीबी समिट का आयोजन कहाँ किया गया? वाराणसी उत्तर प्रदेश में। ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है। वन वर्ल्ड टीबी समिट कहाँ पर आयोजित किया गया है? वाराणसी, कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। फ्रेंड्स ये जो वन लाइनर है काफ़ी बोरिंग है, मोनोटोनस होता है आपको, लेकिन आपको इनको याद करना है। बड़ा ही ऐसे दिल पर पत्थर जो रख करके आपको इसको पढ़ना ही पड़ेगा। और पढ़ लीजिए एक बार, एक बार कहते हैं ना रट रटा करके पीछा छुड़ाइए इन सब चीज़ों से ताकि दोबारा ना पढ़ना पड़े। फिर देखिए कि ये हम पढ़ चुके हैं, केंद्र सरकार ने महाराष्ट्र के दो ऐसे ज़िले हैं, एक तो औरंगाबाद जिला है जिसका नाम छत्रपति संभाजी नगर रखा था, एक उस्मानाबाद है जिसका नाम धाराशिव रखा है। तो ये नेम चेंजिंग अभी चल रहा है, तो ये दो नाम भी ध्यान रखिएगा। फिर देखिए pathways to Atmanirbhar Bharat harnessing India's renewable edge for cost effective energy independence, ये एक रिपोर्ट है, इसको किसके द्वारा जारी किया है? जिसमें भारत स्वच्छ ऊर्जा प्रौद्योगिकियों में निवेश के माध्यम से दो तक ऊर्जा की स्वतंत्रता को प्राप्त कर लेगा, ये बात कही गई है। ये एक रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट जारी की है Lawrence Berkeley National Laboratory of the India's and Energy Climate Centre. बहुत बड़ी रिपोर्ट का नाम है, तो इतना तो नहीं पूछा तो ठीक है। फिर देखिए कि जो है यहाँ पर आइए, किस राज्य ने जो है तलाकशुदा या विधुर जो पुरुष होते हैं सरकारी कर्मचारियों को पूरी नौकरी के दौरान 730 दिन तक की बाल देखभाल अवकाश ले सकने के लिए अधिसूचना जारी की है। यानी कि जो पेरेंटल लीव होती है वो पुरुषों को भी दी जाएगी इसमें। तो ये हरियाणा की जो गवर्नमेंट है उसने ये अच्छा कार्य किया है यहाँ पर।
पेरेंटल लीव के लिए जो भी विधुर पुरुष हो जाते हैं और उसके अलावा जो तलाकशुदा हैं, उनको अपने बच्चों की देखभाल के लिए पेरेंटल लीव जो है यहाँ पर दी गई है। फिर कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है ऑनलाइन सेवाओं के लिए जिन्होंने लोक सेवा गारंटी अधिनियम ऑटो अपील शुरू किया है? जो ये देश का ऑटो अपील शुरू करने वाला ऑटो अपील का मतलब ये होता है ना कि अगर आपको यहाँ से जो आप इच्छित सेवा है अगर आपको नहीं मिलती है तो आप अपील कर सकते हैं तो उसमें वो ऑटोमेटिक सिस्टम आपके आ जाएगा कि भाई आगे इसमें क्या प्रोसीजर है। तो जम्मू कश्मीर ऐसा करने वाला पहला जो है यूटी बना है। फिर देखिए, आतंकवादियों, खतरनाक अपराधियों और गैंगस्टर्स के लिए 120 करोड़ के व्यय से दिल्ली के किस क्षेत्र में अलग से एक जेल बनाई गई है? तो दिल्ली का नरेला जो क्षेत्र है, वहाँ पर एक अलग से ऐसी जेल बनाई गई है। एनजीटी ने कर्तव्यों में लापरवाही बरतने पर कोची नगर निगम पर कितनी राशि का जुर्माना लगाया है? तो हंड्रेड करोड़ रुपीस का नेशनल जो हमारा ग्रीन ट्राइब्यूनल है, उसने कोची नगर निगम पर यह जुर्माना लगाया है। वैसे कोची बहुत ज़्यादा साफ़ है, मैं गई हुई हूँ वहाँ पे तो काफ़ी एकदम ऐसा अपना मुँह देख लीजिए, ऐसा चमकता है। तो फिर है केंद्रीय रेल संचार और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव। उन्होंने किन महापुरुष की स्मृति में जो है एक डाक टिकट जारी किया है? तो भगवान परशुराम जी की जयंती पर उनकी स्मृति में। फिर लास्ट है जम्मू कश्मीर के अनंतनाग ज़िले में ब्रेंग घाटी और किश्तवाड़ के मध्य स्थित वह दर्रा, जिसे ऑफ़ बीट पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से पहली बार खोला गया है। तो ये सिंथन टॉप है, जो कि कहाँ पर पड़ता है? जम्मू कश्मीर के अनंतनाग ज़िले में ब्रेन घाटी के अंदर है। नाम क्या है? सिंथन टॉप। इसको अभी खोला गया है। सो फ्रेंड्स ये था हमारा काफ़ी बोरिंग लेकिन क्या कर सकते हैं, ये हमारा राष्ट्रीय परिदृश्य यहाँ पर कंप्लीट होता है। और इसके अंदर कुछ एक न्यूज़ जो मैंने आपको बताई थी, एक तो जैसे कि हमारा इलेक्शन कमीशन को लेकर के न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, टाइम मैगजीन वाली न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आप बाकी चीज़ों को छोड़ करके जो है ये ये जो वन लाइनर फैक्ट्स हैं इनको देख लीजिएगा, तो ये इसमें इंपॉर्टेंट है। इन्हीं का आप बार बार रिवाइज़ कीजिएगा और अपनी तरफ से भी आप न्यूज़ को फिल्टर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, फिर हम पढ़ेंगे अंतरिक्ष और रक्षा प्रौद्योगिकी। और मैं कोशिश करूँगी कि इस बार मैगजीन को टाइमली और जल्दी आपको प्रोवाइड कराऊँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.